दोस्तों IPL का बड़ा खुलासा IPL 2018 के आयोजन को रोकने के लिए जनहितियाचिका दायर जानिये वज़े है नुख्य न्यायाधीश इंदिरा बनजी और न्यायाधीशे सेल्वम की पहली पीठ ने ग्रहम अंत्राले और भारतिय क्रिकेट बोर्ड बी-सी-सी-ाई को नूटिस भेजने का आदेश दिया इंडियन प्रीमिय लीग के ग्यारहवे संसकरण का आयोजन रोकने के लिए मदरास उच्छन यायाले में बी-सी-सी-ाई के खिलाफ आज एक जनहितियाचिका दायर की गई है IPS अधिकारी जी संपतकुमार द्वारा यह याचिका मैच फिक्सिंग और सटेवाजी को रोकने के लिए परियाप्त कदमों की अनुपस्थिती के कारण दायर की गई है IPL 2018 साथ अप्रैल को मुंबई इंडियन्स और चेन्नाई सुपकिंग्जा के बीच मुंबई में होने वाले मैच से शुरू होगा मुख्य न्यायाधीश इंडिरा बनजी और न्यायाधीश सेल्वम की पहली पीच ने ग्रहम अंत्राले और भारतिय क्रिकेट बोर्ड बी सी सी आई को नूटिस भेजने का आदेश दिया पीच ने सुनवाई की तारीक तेरह मुकरर की पीच ने हाला की कहा की मैच फिक्सिंग की संभावना और अन्या उलगनों के चलते टूर्नामेंट को कैसे रोका जा सकता है तो इस पर याचिका करता ने कहा की उनका इरादा मैच को रूखवाने का नहीं है और वह याचिका में संशोधन करने को सहमत हो गए दोस्तों ऐसे ही बहुत सारी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें